सभी मित्रों को जय जय सिया राम। प्रभु श्री राम की कृपा हमारे सभी मित्रों पर बनी रहे, यही हमारी मंगल कामना है। तो आज संत एकनाथ जी की एक कथा आपको सुनाते हैं, सच्चा पुण्य। संत एकनाथ महाराष्ट्र के विख्यात संत थे। संत एकनाथ स्वभाव से अत्यंत सरल और परोपकारी थे। एक दिन उनके मन में विचार आया कि प्रयाग पहुंचकर त्रिवेणी में स्नान करें और फिर त्रिवेणी से पवित्र जल भरकर रामेश्वरम में चढ़ाएँ। उन्होंने अन्य संतों के समक्ष अपनी यह इच्छा व्यक्त की। सभी ने खुशी जताते हुए सामूहिक यात्रा का निर्णय लिया। एकनाथ जी सभी संतों के साथ प्रयाग पहुँचे। सभी ने त्रिवेणी में स्नान किया। तत्पश्चात अपनी अपनी कांवर में त्रिवेणी का पवित्र जल भर लिया। पूजा पाठ से निवृत्त हो सबने भोजन किया और फिर रामेश्वरम की यात्रा पर निकल पड़े। संतों का यह समूह यात्रा के बीच में ही था कि मार्ग में एक गड्ढा दिखाई दिया। वह प्यास से तड़प रहा था और चल भी नहीं पा रहा था। सभी संतों के मन में दया उपजी, किंतु उनके कांवर का जल तो रामेश्वरम के निमित्त था, इसलिए सबने मन को कड़ा कर लिया। किंतु एकनाथ जी से उसके दुख का सहन नहीं हुआ, उन्हें नहीं रहा गया। उन्होंने तत्काल अपनी कांवर से पानी निकालकर गड्ढे को पिला दिया। प्यास बुझने के बाद गड्ढे को मानो नवजीवन प्राप्त हो गया। वह उठकर सामने घास चरने लगा। संतों ने एकनाथ से कहा कि आप तो रामेश्वरम जाकर तीर्थ जल चढ़ाने से वंचित हो गए। एकनाथ जी बोले, ईश्वर तो सभी जीवों में व्याप्त है। मैंने अपनी कांवर से एक प्यासे जीव को पानी पिलाकर उसकी प्राण रक्षा की, इसी से मुझे रामेश्वरम जाने का पुण्य मिल गया। वस्तुतः धार्मिक विधि विधानों के पालन से बढ़कर मानवता का पालन है, जिसके निर्वाह पर ही सच्चा पुण्य प्राप्त होता है। सभी धर्म ग्रंथों में परोपकार को श्रेष्ठ धर्म माना गया है। सही मायने में परोपकार से ही पुण्य फलित होता है। ईश्वर की सच्ची उपासना भी यही है। यही बात संत एकनाथ ने अपने आचरण से साबित की। सारे संत उनकी बात सुन उनके सामने नतमस्तक हो गए। तो बोलिए जय सिया राम, जय जय हनुमान।